कोरोना वायरस के साथ साथ आप लोग एक और खतरनाक वायरस की चपेट में हैं। जी हाँ, मैं सच कह रही हूँ, आप लोग एक और वायरस की चपेट में हैं और वो वायरस इस कोरोना वायरस से भी ज़्यादा खतरनाक है, यकीन मानिए। आप जानते हैं वो वायरस कौन सा है? वो है फेक न्यूज़ का वायरस, जो इन दिनों सोशल मीडिया पर कुछ ज़्यादा ही पैर पसार रहा है। हर रोज़ कोरोना के इस दौर में एक न एक ऐसा वीडियो आ ही जाता है जो थोड़ा सा भ्रम फैला देता है। हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो सामने आया था। इस वीडियो में एक महिला जो कि पुलिसकर्मी है वो बीच सड़क पर तड़पती हुई दिखाई दे रही थी। इस वीडियो को सोशल मीडिया पर वायरल करते हुए ये कहा जा रहा था कि मुंबई की ये महिला पुलिसकर्मी है जो कि कोरोना पॉजिटिव हो गई है और बीच सड़क पर तड़प रही है, लेकिन आसपास खड़े पुलिस वाले इतने निर्दयी हैं कि उस महिला पुलिसकर्मी की मदद के लिए तैयार नहीं हो रहे। जब आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि एक महिला पुलिसकर्मी है जो रास्ते में खड़ी गाड़ी के ऊपर तड़प रही है, उसे सांस लेने में तकलीफ होती दिखाई दे रही है और आसपास पुलिसकर्मी खड़े नजर आ रहे हैं। इस वीडियो को लेकर दावा किया जा रहा है कि महिला कोरोना वायरस पीड़ित हो गई है और पुलिस वाले उसकी मदद करने के लिए तैयार नहीं हो रहे, लेकिन वीडियो के पीछे का असली सच कुछ और ही है। आपको बता दें कि ये महिला पुलिसकर्मी अपनी ड्यूटी पर थी और ब्लड प्रेशर की समस्या होने की वजह से इनका स्वास्थ्य थोड़ा गड़बड़ा गया था, जिसकी वजह से इन्हें सांस लेने में तकलीफ हो रही थी और ये गाड़ी के सहारे बैठी हुई नजर आ रही थी। वहां मौजूद पुलिसकर्मियों ने महिला के लिए तुरंत एम्बुलेंस को बुलवाया। एम्बुलेंस आने में थोड़ी देरी हुई, लेकिन एम्बुलेंस आते ही महिला पुलिसकर्मी को तत्काल हॉस्पिटल पहुंचाया गया, जहां पर उन्हें इलाज दिया गया। महिला पुलिसकर्मी का कोरोना वायरस टेस्ट किया गया, लेकिन उसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई। इलाज के बाद महिला की हालत सामान्य है और उसे किसी भी तरह का कोई खतरा नहीं है। तो देखा आपने, सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल कर किस तरह से झूठी अफवाह फैला दी गई, लेकिन ये झूठी अफवाह भी फैलने से रोकी जा सकती है अगर आप इन्हें सच जानने के बाद ही आगे बढ़ाएंगे तो। इसलिए हमारी ड्यूटी है कि हम पहले खबर की सत्यता का पता लगाएं, फिर ही उसे आगे बढ़ाएं, ताकि लोगों में भ्रम फैलने से रोका जा सके।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.